आज हम Suzuki Burgman स्ट्रीट 125 का फ्रंट ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में बात करेंगे। Suzuki Burgman स्ट्रीट 125 का फ्रंट व्हील में 190 mm का डिस्क का इस्तेमाल किया जाता है और जो ब्रेकिंग पिस्टन सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है वो निसिन का है। निसिन का जो ब्रेक कैलिपर है, जो ब्रेकिंग सिस्टम है, ये एक बहुत ही बेहतरीन international quality and international standard का ब्रेकिंग सिस्टम है, वही इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो इसका जो फ्रंट का 190 mm डिस्क और निसिन का कैलिपर, निसिन का ब्रेकिंग सिस्टम, ये इसका फ्रंट ब्रेकिंग को बहुत ही बेहतरीन बनाता है। वैसे तो इस व्हीकल में कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है, मतलब कि फ्रंट और रियर ब्रेक एक ही साथ में लगता है। इससे ओवरऑल व्हीकल का ब्रेकिंग और ब्रेकिंग के समय पे स्टेबिलिटी बेहतरीन हो जाता है। इसका फ्रंट जो डिस्क मैकेनिज्म है, जो ब्रेकिंग मैकेनिज्म है, काफ़ी बार ये यूज़र्स से शिकायत सुना गया है कि इसमें से स्क्वीकिंग नॉइज़ आ रहा है, किच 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 करके नॉइज़ आ रहा है। खास करके बारिश के मौसम में, रेनी सीजन में इसमें से स्क्वीकिंग नॉइज़ आता है, किच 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 करके नॉइज़ आता है। बहुत यूज़र्स घबरा जाते हैं, बहुत यूज़र्स बहुत तरह के शिकायत करते हैं, पर इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें निसिन का ही ब्रेक पैड्स इस्तेमाल किया जाता है और ये डिस्क जो है ये भी निसिन का है। कैलिपर्स के ऊपर तो ऑफकोर्स निसिन का बैजिंग आपको दिखाई देता है क्लियरली। तो ये जो पार्ट्स है ये बहुत ही उम्दा क्वालिटी के पार्ट्स है, इसके ऊपर आप हमेशा भरोसा कर सकते हैं। जो स्क्वीकिंग नॉइज आता है वो सिर्फ डर्ट, मडी सब्सटेंस, सैंड या सैंडी सब्सटेंस एक्यूमुलेशन के कारण होता है। ब्रेक पैड का जो सरफेस होता है वो अनइवन होता है, इसलिए उसके ऊपर मड, डर्ट और डस्ट पार्टिकल्स बहुत आसानी से चिपकता है और जब डिस्क पैड के ऊपर डर्ट चिपक जाता है तभी ये किच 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 नॉइज, ये squeaking noise front braking system से आना शुरू हो जाता है। इसका सोल्यूशन एक ही है कि आप डिस्क को समय समय पे क्लीन करें सूखे कपड़े से, साबुन पानी से, और डिस्क पैड्स जो है वो रेगुलर इंटरवल में जैसे जरूरत पड़े वैसे उसको साफ करके लें। डिस्क पैड्स को कैसे सर्विस किया जाता है इसके ऊपर भी एक डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल में डाला हुआ है, मैं फिर भी एक बार रिपीट कर देता हूँ। डिस्क पैड्स को क्लीन करने के लिए आपको पहले डिस्क हब का दो होल्डिंग नट है 12 mm का, उसे अनस्क्रू करके लेना है। उसके बाद डिस्क पैड गाइड पिन को अनस्क्रू करना है, वो 8 mm का है। उसके बाद आप पूरा डिस्क हब को बाहर निकाल लेंगे और डिस्क पैड को बाहर लेके किसी भी सैंड पेपर से हल्के से रब कर लेंगे तो डिस्क पैड के ऊपर चिपका हुआ सारा डस्ट पार्टिकल्स सारा जो कुछ डर्ट पार्टिकल्स, सैंड पार्टिकल्स सब कुछ निकल जाएगा और क्लीन हो जाएगा। एंड ऑफ कोर्स डिस्क को भी सूखे कपड़े से या साबुन पानी से आप साफ कर लीजिए। तो इससे जो स्क्वीकिंग नॉइज है, किंच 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 करके नॉइज है, खास करके रेनी सीजन में जो स्क्वीकिंग नॉइज होता है, ये इन सबसे आपको छुटकारा मिल जाएगा। ये कोई इशू नहीं है, ये कोई डिफेक्ट नहीं है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सिर्फ डस्ट एक्यूमुलेशन के कारण होता है। और डस्ट तो एक्यूमुलेट होगा ही क्योंकि ये व्हील में लगा हुआ एक पार्ट है, तो इसे साफ रखने से जो स्क्वीकिंग नॉइज की दिक्कत है उससे आपको छुटकारा मिल सकती है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।